राम राम जी, कैसे आप सब? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं ishu Gurjar और आप देख रहे हैं brother fitness. आज हम सीखेंगे plank कैसे कर सकते हैं। सिंपल और आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे plank करना। ये उतना ही ज़रूरी है जितना फिट रहने के लिए पुशअप ज़रूरी है। तो plank बढ़िया तरीके से और simple steps में सीखेंगे सही तरीके से कैसे कर सकते हैं। अगर video अच्छी लगे तो अपने भाई को सपोर्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और चैनल को subscribe कर लो।
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
सो, चलिए शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप plank सीखना। सबसे पहले देखेंगे हाथों की मूवमेंट, उसके बाद देखेंगे पैरों की मूवमेंट। सबसे पहले हाथ देखते हैं कैसे रखने हैं। ये देखिए कुछ इस तरह रखने हैं। जो हमारा शोल्डर है उसमें ये हमारे ये सीधा और ये सीधा, फोर आर्म और हमारे बाइसेप्स है जो वो सीधी रखनी है। दूसरा हाथ भी जितना गैप शोल्डर्स में है ना हमारा, उतना ही हमारा हाथों में गैप रहेगा, कुछ इस तरह, ठीक है। अब देखिए साइड से ये हमने हाथ प्लेस किया ऐसे, ये हमारा शोल्डर है, ये सीधा और ये सीधा, 90 डिग्री बनाना है, ये सीधा और ये सीधा। हाथ आप मुट्ठी भी बंद रख सकते हैं और चाहे तो आप अपना हाथ खोल भी सकते हैं, ठीक है। ये हो गई हाथों की बात। अब करते हैं बात पैरों की। सिंपल बताऊं तो मैं आपको, जितने आपके हिप है ना उतने आपको जो आपके टोज है वो वाइड रखने हैं, ठीक है। आप भिड़ा के भी रख सकते हैं दोनों को, जो आपको कंफर्ट लगे वो रख सकते हैं। और मेरी माने तो आप जितना आपके हिप है ना उतना रखेंगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। चलिए एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको कैसे रखने हैं। ये देखिए पुशअप्स पोजीशन में दिखा रहा हूँ। ये देखिए जितने मेरे हिप है उतने मैंने ऐसे प्लेस कर लिए, ठीक है। इसमें करना क्या है, जो हमारे ये है ना टोज़ है उसको क्या करना है, आपको ज़्यादा ऐसे भी नहीं लाना है, थम्स पे भी नहीं लाना है और ज़्यादा पीछे भी नहीं जाना है। नॉर्मल आपको ऐसे रखना है। इससे होगा क्या, आप ऐसे जाएंगे, plank पोजीशन में बताता हूँ। ये देखिए अगर आप ऐसे जाएंगे तो आपके जो शोल्डर है उसमें नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा, ऐसे जाएंगे तो आपकी कोर पे कम इफेक्ट पड़ेगा। सो नॉर्मल रखें, ऐसे रखें, ठीक है। आपकी कोर भी इंगेज रहेगी और आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट मिलेंगे। अब बात करते हैं हमारी नी की। अगर ये एक्टिवेट नहीं रहेगी तो हमारी पूरी बॉडी का डिसबैलेंस हो जाएगा और हमें रिजल्ट भी नहीं मिल पाएंगे। ये देखिए क्या करना है, बहुत से लोग कर, क्या करते हैं, ऐसे नीज़ को फ्री छोड़ देते हैं, तो उससे क्या होता है, जो हमारी बॉडी में एनर्जी ऊपर से नीचे फ्लो होती है ना वो ब्रेक हो जाती है और हमें जो रिजल्ट मिलने होते हैं वो नहीं मिल पाते। तो हमें करना क्या है, हम पुशअप ये सॉरी plank पोजीशन में आए और जो हमारी नीज़ है वो टाइट रखनी है ऐसे, ठीक है।
ये हो गई बात नीज की। अब बात करते हैं अपर बॉडी की, वो कैसे रखनी है, chest, lower back, glutes, shoulder, ये देखिए कैसे रखने हैं। और मेन हमारी हेड, ये कैसे रखना है। ये देखिए Plank पोजीशन में आए, चेस्ट अप करनी है ऐसे टाइट, ठीक है। और क्या करना है, जो हमारे ये है ना लोअर बैक, ये ऑटोमेटिक स्ट्रेट हो जाएगी अगर हम चेस्ट टाइट करेंगे तो ऐसे, ठीक है। और ग्लूट्स इंगेज रखने हैं, और जो हमारी आंखें हैं ना उसे हमें नीचे देखना है फ्लोर पे, ना कि ऐसे ऊपर ना अंदर घुसाना है, ठीक है, ऐसे सीधा देखना है। अभी देखिए जो हमारा हेड है ना, इसका बहुत बड़ा रोल है। ये देखिए मैं समझाता हूँ आपको कैसे। ये देखिए हमने सब कुछ सही प्लेस कर लिया, अगर हमने हेड ही सही नहीं रखा, दे-, देखिए एग्जाम्पल के साथ, ये हमने सब कुछ सही कर रखा है फ़िलहाल, ठीक है। अगर हम हेड अप कर लेंगे तो जो हमारी लोअर बैक है वो अंदर की तरफ घुस जाएगी और हमारी लोअर बैक इंजर्ड हो सकती है। अब बात करते हैं अगर हम इसको अंदर की तरफ घुसाते हैं अपने हेड को तो क्या होगा। ये देखिए ये हम पोजीशन में आए, अगर हम इसको ऐसे घुसाते हैं अंदर की तरफ तो क्या होगा, हमारी जो लोअर बैक है ना उसमें कर्व बनने लगेगा। सो इसमें भी हमारी लोअर बैक इंजर्ड हो सकती है और ना हमें रिजल्ट मिलेंगे। जितना हम रिजल्ट नहीं ले पाएंगे उससे ज़्यादा हमें नुकसान हो जाएगा। सो जितना सही फॉर्म में करेंगे ना उतना हमें बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। सो ट्राई करें सही फॉर्म में करने की, सही फॉर्म में करेंगे रिजल्ट मिलेंगे। और ये एक ऐसा वर्कआउट है, अगर आप एक महीने कंटिन्यू कर लेंगे ना तो मैं गारंटीड देता हूँ आपकी कोर की स्ट्रेंथ इतनी बढ़ जाएगी जिसकी कोई हद नहीं है। सो ट्राई करें एक महीने कंटिन्यू करने की ये वर्कआउट, अपने शेड्यूल में डालें इस वर्कआउट। तो चलिए एक बार पूरे स्टेप्स देख लेते हैं दोबारा। अगर video अच्छी लगे तो अपने भाई को सपोर्ट ज़रूर करना। ये देखिए फ्रंट से देखते हैं पहले, ये हमने हाथ प्लेस किए, ये पैर प्लेस किए, चेस्ट आपकी लोअर बैक सीधी हो जाएगी, ये देखिए, ठीक है, सामने देखते रहना है ऐसे, ठीक है। ये हो गया फ्रंट से देखिए। अब देखिए साइड एंगल से, ये आपकी Plank के लिए परफेक्ट पोजीशन। अगर video अच्छी लगे तो अपने भाई को सपोर्ट ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में एक और नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।